नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सूखे से परेशान किसानों को सरकार से फसल राहत का इंतजार, पोर्टल बंद। सूखे से प्रभावित किसानों की मदद के लिए राज्य सरकार ने फसल राहत योजना के तहत जिलों से आवेदन मांगे थे। इसके लिए पोर्टल की शुरुआत की गई थी। अगस्त से शुरू होकर यह प्रक्रिया सितंबर तक चली। 15 सितंबर आवेदन की आखिरी तारीख थी। इसके बावजूद निबंधन और आवेदन की प्रक्रिया जारी थी, लेकिन सरकार ने अब इस पोर्टल को बंद कर दिया है। अब निबंधित किसानों को राहत का इंतजार है। बता दें कि राज्य में कुल निबंधित किसान 38 लाख हैं। अंतिम सूचना मिलने तक प्रदेश में लगभग 20 लाख किसानों ने पोर्टल के जरिए निबंधन और आवेदन किया है। सुखाड़ से प्रभावित अब इन किसानों को उम्मीद है कि सरकार से राहत मिलने के बाद रबी की खेती में मदद मिलेगी। मौसम केंद्र Ranchi के वरिष्ठ वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के मुताबिक राज्य में आगामी 5 अक्टूबर तक हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। कहा है कि 3 अक्टूबर की शाम से भारी बारिश की संभावना जताई, जो 4 अक्टूबर तक जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि 3 अक्टूबर की शाम को राज्य के दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में भारी बारिश की संभावना जताई। वहीं मध्य Jharkhand, Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ तथा उत्तर पूर्वी Jharkhand, देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ एवं साहिबगंज में भारी बारिश की संभावना जताई है। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा आवेदन की तिथि बढ़ाने की मांग। Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ ने सहायक अध्यापकों पारा शिक्षक की आयोजित होने वाली आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने की मांग की है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 22 सितंबर से आवेदन प्रक्रिया शुरू की गई है, जिसकी अंतिम तिथि 7 अक्टूबर निर्धारित है। संघ ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को ज्ञापन सौंपकर कहा है कि वर्तमान समय में राजस्व कर्मचारी के हड़ताल में रहने के कारण कार्यरत सहायक अध्यापकों का जाति प्रमाण पत्र नहीं बन रहा, इससे वे आवेदन नहीं भर पा रहे। अंकिता के गवाहों को मिल रही धमकी, बाबूलाल ने डीजीपी से की बात। dumka शहर में पेट्रोल से जलाकर हत्या कर दी गई नाबालिग छात्रा अंकिता के पिता को सोशल मीडिया के माध्यम से धमकी दी जा रही है। पीड़िता को इंसाफ दिलाने की मांग को लेकर आंदोलन करने वाली भाजपा महिला मोर्चा के नेताओं जिला अध्यक्ष नीतू झा, प्रिया दत्ता और पुष्पा सिंह को भी धमकी मिली है। खास बात है कि सोशल मीडिया से दी जा रही धमकी में Jharkhand के डीजीपी का भी नाम लिया जा रहा है। बता दें, इस बीच भाजपा विधायक दल के नेता ने बाबूलाल मरांडी ने राज्य के डीजीपी से इस मामले में बात की है। डीजीपी को यह जानकारी दी कि धमकी से पीड़िता के पिता और अन्य गवाह डरे हुए हैं। dumka की महिलाओं को भी Jharkhand पुलिस का नाम लेकर सोशल मीडिया के माध्यम से डराया जा रहा है।
भारत दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट मैच 9 अक्टूबर को। Jharkhand की राजधानी Ranchi में 9 अक्टूबर को भारत व दक्षिण अफ्रीका के बीच क्रिकेट मैच खेला जाएगा। अरसे बाद यहां मैच होने से क्रिकेट प्रेमी बेहद उत्साहित हैं। इस मैच के लिए टिकट की कीमत तय हो गई है। 6 अक्टूबर से टिकट की बिक्री प्रारंभ हो जाएगी। Ranchi के जेएससीए स्टेडियम में होने वाले इस मैच के लिए खेल प्रेमी 8 अक्टूबर तक टिकट खरीद सकते हैं। स्टेडियम में काउंटर रेडी है। 8 अक्टूबर को इसे खोला जाएगा। यह एक दिवसीय सीरीज का दूसरा मैच होगा। Ranchi के इस मैदान में टीम इंडिया के कई खिलाड़ी अपना जलवा दिखाएंगे। बोकारो के डॉक्टर पर फायरिंग मामले में पुलिस ने बढ़ाया जांच। डॉक्टर इरफान अंसारी पर गोली चलाए जाने की घटना के तीन दिन बीत गए हैं। अब तक अपराधी पुलिस की गिरफ्तार से दूर हैं। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के हाथ अब तक कुछ नहीं लगा है। मुस्कान अस्पताल के संचालक डॉक्टर इरफान अंसारी पर गोली चलाने वाले दोनों युवक की तलाश में बोकारो पुलिस लगातार जगह जगह दबिश दे रही है। साथ स्थानीय मोस्ट वांटेड क्रिमिनल्स पर भी नजर रखी जा रही है। कई अपराधियों से एसआईटी के सदस्यता पूछताछ कर चुके हैं। कई से पूछताछ का दौर जारी है। कई एंगल से बोकारो पुलिस जांच कर रही है। दाढ़ी वाले युवक की खोज के लिए सीसीटीवी के अलावा भी कई तकनीक का सहारा लिया जा रहा है। Jharkhand में पुराने वेतनमान पर नहीं होगी शिक्षक नियुक्ति। Jharkhand के प्रारंभिक विद्यालयों में अब पुराने वेतनमान पर सहायक शिक्षकों की नियुक्ति नहीं होगी। वर्तमान में जो शिक्षक कार्यरत हैं वे कार्य करते रहेंगे। जो पद रिक्त हैं उन पर नई बहाली नहीं होगी। राज्य सरकार ने ऐसे सत्रह हजार चार सौ छियालीस शिक्षकों के रिक्त पदों को सरेंडर कर दिया है। ये सभी पद इंटर प्रशिक्षित सहायक शिक्षकों के थे। स्नातक प्रशिक्षित सहायक शिक्षकों के पद बरकरार रहेंगे। राज्य सरकार ने निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के प्रावधानों के तहत राज्य के छात्र शिक्षक अनुपात की स्थिति में सुधार के लिए प्रारंभिक विद्यालयों में सहायक आचार्य का नया कैडर गठित किया है। Ranchi के मैक्लुस्कीगंज में नक्सलियों ने जेसीबी में लगाई आग। Ranchi के मैक्लुस्कीगंज में निर्माण कार्य में लगी जेसीबी में नक्सलियों ने आग लगा दी। इसके बाद रेलवे निर्माण कार्यों में लगी केईसी कंपनी के मिक्सचर प्लांट में खड़ी एक जेसीबी मशीन को आग के हवाले कर दिया। इस घटना के बाद से इलाके में दहशत का माहौल है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मैक्लुस्कीगंज थाना क्षेत्र के विकास नगर बक्सी बंगला के निकट केईसी कंपनी का मिक्सचर प्लांट है। इसी प्लांट के परिसर में खड़ी जेसीबी मशीन को अज्ञात हथियारबंद नक्सलियों ने आग लगा दिया। बताया गया है कि लातेहार जिला की ओर से लगभग 12 की संख्या में केईसी कंपनी के साइट स्थल पर पहुंचे वर्दीधारी नक्सली आधुनिक हथियारों से लैस थे।
Ranchi के बिरसा जैविक उद्यान के दो एशियाई शेरों का पीयूवीएन ने लिया गोद। Ranchi के बिरसा मुंडा जैविक उद्यान के दो एशियाई शेरों को पीयूवीएन ने गोद लिया है। इसी के तहत वन्य जीवों के संरक्षण के लिए पतरातू विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड ने एक वर्ष के लिए भगवान बिरसा जैविक पार्क में दो एशियाई शेरों को अपनाने को लेकर Jharkhand चिड़ियाघर प्राधिकरण के साथ समझौता ज्ञापन का हस्ताक्षर किए। बता दें कि Ranchi के इस चिड़ियाघर में करीब 1450 जंगली जानवर हैं। इसमें स्तनधारी, सरीसृप और पक्षियों की तिरासी विभिन्न प्रजातियां भी उपलब्ध हैं। Jharkhand के प्रमुख पर्यटकों में शुमार इस चिड़ियाघर की रौनक और बढ़ गई है। सोमवार को दो एशियाई शेरों को गोद लेने के उद्देश्य से Jharkhand चिड़ियाघर प्राधिकरण और पीवीयूएन के बीच समझौता हुई है। Jharkhand में बुढ़ा पहाड़ व ट्राई जंक्शन जीत की राज। पुलिस के सामने आत्मसमर्पण करने वाले हार्डकोर नक्सली उमेश यादव ने बुढ़ा पहाड़ व महाराज प्रमाणिक ने ट्राई जंक्शन का भेद क्या खोला। पुलिस को लगातार सफलताएं मिलती चली गई। यही दोनों नक्सली हैं जिनकी बदौलत बड़े नक्सली पकड़े गए और कईयों ने पुलिस के सामने घुटने तक टेक डाले। बता दें, Jharkhand पुलिस ने बुढ़ा पहाड़ को लगभग नक्सल मुक्त घोषित कर दिया है, जिसमें वहां सक्रिय रहे उमेश यादव ने इनपुट की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वहीं ट्राई जंक्शन क्षेत्र में एक करोड़ के इनामी प्रशांत बोस उर्फ किशन दा, शीला मरांडी जैसे बड़े थिंक टैंक की गिरफ्तारी से लेकर एक करोड़ के इनामी अनल के घर में पुलिस की दबिश में दस लाख के इनामी महाराज प्रमाणिक का आत्मसमर्पण बहुत काम आया है। Jharkhand में रावण दहन, Ranchi में सत्तर फीट व धनबाद में पैंसठ फीट। पाँच अक्टूबर यानी बुधवार को इस बार दशहरा मनाया जाएगा। इस दिन रावण दहन की परंपरा रही है। Jharkhand ही नहीं, देश भर में लोग रावण का पुतला बनाकर दहन करेंगे। समारोह पूर्वक होने वाले इस आयोजन में लोग बुराइयों से दूर रहने का संकल्प लेंगे। बता दें, Jharkhand के विभिन्न जिलों में इसकी तैयारी शुरू हो गई है। जगह जगह रावण के पुतले बनाए जा रहे हैं। बड़ी संख्या में लोग एकत्र होकर इन पुतलों का दहन करेंगे। रावण ही नहीं, उनके साथ मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले भी जलाए जाएंगे। इस मौके पर जमकर आतिशबाजी भी होगी। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में इस बार रावण की ऊंचाई सत्तर फीट होगी। वहीं कुंभकर्ण के पुतले की ऊंचाई पैंसठ फीट होगी, जबकि मेघनाथ के पुतले की ऊंचाई साठ फीट की होगी। इन पुतलों को बनाने का काम शुरू हो गया है। बाबा नगरी में मिनी गन फैक्ट्री लगाने की थी तैयारी। 27 सितंबर को देवघर के काली रेखा मोहल्ले से रोहित कुमार कसेरा, दीपक कुमार गुप्ता व राहुल कुमार गुप्ता उर्फ बेदी को पुलिस ने गिरफ्तार किया था। पुलिस को पता लगा था कि कुछ लोग वहां अवैध हथियार के खरीद बिक्री के लिए जुटे हैं। इन लोगों ने पुलिस को चौंकाने वाली जानकारी दी है। बताया है कि देवघर में हथियारों की खेप मुंगेर से आती है। अब यहां मिनी गन फैक्ट्री लगाने का षड्यंत्र था, इसलिए मुंगेर के हथियार कारोबारियों से संपर्क किया गया था।
मुंगेर के हथियार तस्कर मनो उर्फ मुन्ना का नाम भी इस मामले में सामने आया है। भाजपा नेत्री को धमकाने में भाई हिरासत में। 23 अगस्त को पेट्रोल छिड़क कर हुई हत्या मामले में पीड़िता के लिए लगातार न्याय की मांग कर रही भाजपा नेत्री नीतू झा को मजाक में महाराष्ट्र पुलिस के नाम पर धमकाने वाले उसके ही भाई जयराज झा को नगर थाने की पुलिस ने सोमवार की सुबह गोड्डा के मोतिया डुमरिया गांव से हिरासत में लिया। देर शाम उसे नगर थाना लाया गया, जहां नीतू झा की शिकायत वापस लेने के बाद पुलिस ने चेतावनी देकर छोड़ दिया। बता दें, भाजपा नेत्री किशोरी के हत्यारे को सजा दिलाने के लिए लगातार आवाज उठा रही है। उन्होंने मुंबई के यूट्यूबर विनय दुबे के खिलाफ कुछ बात कही जो उसे नागवार लगी। विनय ने नीतू, मृतका के पिता और प्रिया दत्त के खिलाफ मुंबई पुलिस से शिकायत की है। लंबे समय से लंबित केसों के निष्पादन के लिए बनी टीम। Jharkhand भर में लंबे समय से लंबित केस के अनुसंधान की मॉनिटरिंग और केस निष्पादन के लिए हाई लेवल कमेटी बनाई गई है। डीजीपी नीरज सिन्हा के आदेश पर गठित इस टीम को 31 दिसंबर तक कांडों से निष्पादन का टारगेट दिया गया है। कमेटी के अध्यक्ष अभियान एडीजी संजय आनंद लाटकर हैं, जबकि आईजी सीआईडी असीम विक्रांत मिंज को उपाध्यक्ष, सीआईडी डीआईजी को सदस्य सचिव, सभी जोनल डीआईजी को सदस्य बनाया गया है। पुलिस मुख्यालय के आदेश में जिक्र है कि राज्य में जुलाई महीने तक पाँच साल से लंबित अरसे से तैंतीस सौ दो केस लंबित थे। वहीं पाँच सौ इक्यानवे केस दस वर्ष से अधिक अरसे से लंबित हैं। अभियोजन स्वीकृति के कारण भी चार सौ अड़तालीस कांडों का अनुसंधान लंबित है। इन कांडों का अनुसंधान इकतीस दिसंबर तक पूरा करना है। प्रदूषण जांच केंद्र के लिए स्थल निरीक्षण। Jharkhand में प्रदूषण जांच केंद्र की स्थापना नवीकरण के लिए नया दिशा निर्देश जारी किया गया है। इस संबंध में संयुक्त परिवहन आयुक्त ने सभी जिला परिवहन पदाधिकारी, मोटरयान निरीक्षक को पत्र लिखा है। प्रदूषण जांच केंद्रों की स्थापना की मंजूरी देने के लिए अब उसका स्थल निरीक्षण और निरीक्षण पदाधिकारियों का फोटोग्राफ व जीआईएस लोकेशन देना अनिवार्य हो गया है। इसके साथ कई और दिशा निर्देश जारी किया गया है। वर्तमान में ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से प्रदूषण जांच केंद्र का लाइसेंस नवीकरण तथा वाहनों का प्रदूषण प्रमाण पत्र निर्गत किया जाता है। गढ़वा में दुर्गा पूजा स्थल पर महाभारत देखने गई नाबालिग से गैंगरेप, दो गिरफ्तार। गढ़वा जिले के चिनिया में एक नाबालिग लड़की से सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। इस घटना को दो लोगों ने अंजाम दिया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इधर पीड़िता को मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल भेज दिया गया है। बताया जाता है कि शनिवार रात गांव में दुर्गा पूजा स्थल पर महाभारत धारावाहिक दिखाया जा रहा था। रात 12 बजे जब धारावाहिक खत्म हुआ तो घर जाने के दौरान नाबालिग को दो लड़कों ने जबरन उठा लिया और वहां से 200 मीटर दूर ले जाकर दुष्कर्म किया।
Ranchi में बिजली संकट खत्म होगी। सिकिंदरी हाइडल पावर प्लांट की दोनों यूनिट से सोमवार को बिजली उत्पादन आरंभ हो गया है। उल्लेखनीय है कि इस पन बिजली प्लांट की एक यूनिट से बीते 10 दिनों से उत्पादन ठप था। रविवार को देर रात यूनिट संख्या दो को लाइट अप किया गया था। फिलहाल सिकिंदरी हाइडल से 110 मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है। यूनिट तकनीकी खामी के कारण बंद थी। सिकिंदरी हाइडल प्लांट की अधिस्थापित क्षमता 130 मेगावाट है। यहाँ पैंसठ पैंसठ मेगावाट क्षमता की दो यूनिट से उत्पादन होता है। हाइडल के प्रोजेक्ट मैनेजर संजय कुमार ने बताया है कि बिजली उत्पादन में और बढ़ोतरी होगी। बिजली उत्पादन आरंभ होने से Ranchi की आपूर्ति सामान्य हो जाएगी। गुमला में मॉब लिंचिंग। Jharkhand के गुमला जिले के जारी थाना क्षेत्र में मॉब लिंचिंग की घटना सामने आई है। थाना क्षेत्र की गोविंदपुर पंचायत के तिगरा गांव निवासी बत्तीस वर्षीय एजाज खान की सोमवार शाम उग्र भीड़ ने पीट पीट कर हत्या कर दी। बताया गया है कि करीब 30 से 35 लोगों ने लाठी डंडे और लात घूंसे से पीट कर एजाज खान की हत्या की है। कोई उसे बचाने के लिए आगे नहीं आया। मॉब लिंचिंग की इस घटना ने लोगों को हैरान कर दिया है। मालूम हो कि इससे पहले भी Jharkhand में कई लोगों की भीड़ ने पिटाई कर हत्या कर दी है। साहेबगंज में मुस्लिम युवक ने महिला के साथ की दुष्कर्म की कोशिश। साहेबगंज के राधानगर की अमानत दियारा पंचायत में रविवार की रात एक विवाहिता के घर घुसकर मुस्लिम समुदाय के युवक ने दुष्कर्म की कोशिश की। इसकी जानकारी मिलते ही गांव के लोगों ने आरोपित को पकड़कर राधानगर पुलिस के हवाले कर दिया। पीड़िता ने राधानगर थाने में अपनी शिकायत दर्ज कराई है, जिसमें बताया है कि बीते दो अक्टूबर की रात वह अपने घर पर सोई थी। Ranchi में बारिश में भी भक्तों के उत्साह में कोई कमी नहीं। दुर्गा पूजा का खुमार बारिश भी कम नहीं कर पा रहा। सोमवार की शाम को भारी बारिश हुई। घंटों भारी बारिश के बाद जब थमा तो भक्त पूजा पंडाल और मां का आशीर्वाद लेने अपने घर से निकल पड़े। राजधानी Ranchi के रातू रोड स्थित आरआर स्पोर्टिंग क्लब के बाहर कई भक्तों को हाथ में छाता लेकर पूजा पंडाल घूमते देखा गया। इसे देख कहा जा सकता है कि आस्था के आगे भी बारिश नतमस्तक हो गई। यहाँ का पंडाल Jharkhand की लोक कला संस्कृति पर आधारित है। बीएसएल कर्मियों को क्वार्टर किराए पर नहीं लगाने की चेतावनी। बोकारो स्टील प्लांट यानी बीएसएल के नियमित कर्मचारी या सेवानिवृत्त कर्मचारी जिन्हें लाइसेंस योजना के तहत क्वार्टर आवंटित किया जाता है, ऐसे कर्मी अगर क्वार्टर को किराए पर लगाते हैं तो पकड़े जाने पर आवास आवंटन रद्द कर दिया जाएगा। बीएसएल के संपदा न्यायालय ने नियमानुसार अनुशासनिक कार्रवाई की चेतावनी दी है। संपदा न्यायालय की ओर से सोमवार को नोटिस निकाला गया है। इसमें कार्रवाई की बात कही गई है। संपदा न्यायालय की नोटिस के बाद से क्वार्टर को भाड़े पर लगाने वाले कर्मी सख्ते में दिख रहे हैं।
जमशेदपुर में विदेशी खिलाड़ियों ने की मां दुर्गे की आराधना। दुर्गा पूजा का उत्सव पूरे देश में पूरे धूमधाम से मनाया जा रहा है। पश्चिम बंगाल के कोलकाता में जिस धूमधाम से पूजा का आयोजन किया जाता है, Jharkhand के भी कई शहरों में उसी तर्ज पर पूजा होती है। बता दें, राजधानी Ranchi के अलावा जमशेदपुर की भी पूजा काफ़ी मशहूर है। बड़े बड़े पंडाल बनाए जाते हैं, मेले लगते हैं, देर रात तक भक्त पंडालों में जाकर दर्शन करते हैं। भारत में पूजा की संस्कृति विदेशियों को भी आकर्षित करती है। इसका नज़ारा जमशेदपुर के काशीडीह पूजा पंडाल में देखने को मिला। जमशेदपुर फुटबॉल क्लब के मुख्य कोच एडी बुथरायड अपनी पत्नी और टीम के स्टार खिलाड़ियों के साथ काशीडीह पूजा पंडाल में मां दुर्गा के दर्शन करने पहुंचे। dumka के पूजा पंडालों में चैन स्नेचरों का हमला। दुर्गा पूजा पंडालों में उचक्कों ने करीब आधा दर्जन महिला श्रद्धालुओं के सोने के चैन पर हाथ सफाई कर दी है। नवरात्रि के महाअष्टमी के कारण शहर के दुर्गा स्थल एवं धर्म स्थल मंदिर समेत अन्य मंदिरों एवं पूजा पंडालों में महिला एवं पुरुष श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। नवरात्र के महाअष्टमी को खासकर दुर्गा अष्टमी के रूप में मनोवांछित फल की प्राप्ति को लेकर श्रद्धालुओं की खासी भीड़ उमड़ पड़ी थी। इसको लेकर उचक्कों और चोरों को भी मौका मिल गया और महिलाओं के चैन छीन हाथ की सफाई करते रहे। बता दें, करीब आधा दर्जन महिलाओं के चैन उचक्कों ने उड़ा लिया। दुर्गा स्थल मंदिर से चार और धर्म स्थल मंदिर से दो चैन उचक्के उड़ाने की सूचना है। पलामू में जैप आठ में फायरिंग के दौरान गोली लगने से आईआरबी जवान घायल। लेस्लीगंज स्थित जैप आठ के परिसर में फायरिंग के दौरान आईआरबी का एक जवान घायल हो गया है। घटना रविवार देर रात की है। घायल जवान का नाम हीरानंद है। उन्हें एमएमसीएच में भर्ती कराया गया, जहां से डॉक्टरों ने उन्हें बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर कर दिया। बताया जा रहा है कि जैप आठ में आईआरबी में भर्ती हुए जवानों का प्रशिक्षण चल रहा है। इसी क्रम में रविवार की रात नाइट फायरिंग में जवान हीरानंद जख्मी हो गया। हीरानंद के इंसास में गोली फंस गई थी। Jharkhand में तीन मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस में एडमिशन नहीं। नेशनल मेडिकल काउंसिल ने Jharkhand के तीन सरकारी मेडिकल कॉलेजों में इस सत्र में एमबीबीएस में एडमिशन की इजाज़त अब तक नहीं दी है। इन कॉलेजों में हजारीबाग स्थित शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज, पलामू का राजा मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज और dumka स्थित फूलो झानो मेडिकल कॉलेज शामिल हैं। बता दें, इन तीनों कॉलेजों में एमबीबीएस के सौ सौ सीटें हैं। माना जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर और शिक्षकों की कमी की वजह से एनएमसी की ओर से हरी झंडी नहीं मिल पा रही। ऐसे में यहाँ एडमिशन की उम्मीद लगाए स्टूडेंट निराश हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.